नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। मैं रश्मि शर्मा अभी तक की बड़ी खबर लेकर आप अपने व्यूअर के समक्ष हम हाजिर हुए हैं और माजरत चाहते हैं, पहला लाइव था उसमें आवाज़ ना आने की वजह से हमें वो लाइव कट करना पड़ा और हमारे ही व्यूअर्स ने कहा कि आवाज़ नहीं आ रही है और अभी भी अगर आवाज़ नहीं आ रही आप प्लीज़, क्योंकि कहीं ना कहीं वायर जो है मीडिया कर्मियों का दिन आए दिन जो हम लोग कवर करते हैं और कहीं ना कहीं खींचातानी में वायर जो है काफ़ी परेशानी का सबब बन जाती है <clears throat> हम लोगों के लिए। फिलहाल जो बड़ी खबर आ रही है बताएंगे आपको, Badgam mai manav taskari giroh का bhandafod, 3 giraftar और 14 महिलाएं पीड़ितों को छुड़ाया गया। ये बड़ी खबर जो आ रही है Badgam से आ रही है कि, कि पूरी खबर क्या वो भी बताने का प्रयास करेंगे कि पुलिस के हाथ लगी है एक बड़ी बड़ी कामयाबी कि ना जाने कब से ये जो गिरोह है किस तरह से जो कि मानव तस्करी कर रहा था और खास करके इसमें बताएंगे कि महिलाएं और माइनर बच्चियां भी मौजूद हैं। और पूरी खबर क्या है ये बताएंगे। अब पुलिस के अनुसार Badgam जिले में 3 लोगों को giraftar कर मानव तस्करी के एक मामले का भंडाफोड़ किया गया है। और ये भी बताएंगे पुलिस के मुताबिक जो पूरी बात है वो बताएंगे। मानव तस्करी के सक्रिय होने की सूचना पर कार्रवाई करते हुए थाना Badgam की एक पुलिस टीम ने गांव दुलीपोरा में एक विशेष स्थान पर छापा मारी मारी और एक के घर में 14 महिलाएं, पीड़ित महिलाएं और कुछ नाबालिग सहित बच्चियों को छुड़ाया। और साथ ही साथ शमीम अहमद भट्ट पुत्र अब्दुल रहमान भट्ट निवासी दुलीपोरा और साथ ही साथ उन्हें भी हिरासत में लिया। आसपास के जो स्थान थे वहां पर भी फिलहाल पूरी तरह से छापामारी और तलाशी अभियान जो जारी किया गया। और उसकी आप बताएंगे कि शमीम अहमद और अन्य 2 आरोपी अर्थात बशीर अहमद वानी की पत्नी शगुफ्ता और दुलीपुरा पार्थन के निवासी असमत पत्नी शफीक अहमद वानी को giraftar किया गया। और एफआईआर नंबर 370 ओब्लिक 2022 कानून के तहत उन्हें यानी कि रेलेवेंट धाराओं के तहत केस दर्ज किया गया। और साथ ही साथ उन्होंने बताया कि जो जांच है फिलहाल चली चल रही है और 3 लोगों को आरोपियों को Badgam जिला के घाटी के अन्य यानी उन्हें giraftar किया गया। और जो जानकारी मिली है जिन 3 लोगों को हिरासत में लिया गया है उनका काम था अलग-अलग जगहों से लड़कियों को खरीद कर उनका शोषण कर मानव तस्करी करना, यानी ये लोग महिलाओं को और बच्चियों को खरीद फरोख्त कर कर आगे उनका शोषण करते थे, गलत रास्ते पर उन्हें चलाने का प्रयास करते थे, यानी मानव तस्करी करते थे। मे भी और भी बड़े खुलासे हों और भी बड़े नाम इस बार सामने निकल कर आएंगे कि जिन 3 आरोपियों को फिलहाल giraftar किया है, मे भी जब उनसे पूछताछ की जाए या उनसे सख्ती बरती जाए तो और भी बड़े-बड़े नाम इसमें शामिल हो सकते हैं। मामले में आगे की जांच जारी है और कई और गिरफ्तारियां होने की भी उम्मीद है। पहले ही हमने आपको बताया कि फिलहाल कहा गया है कि और भी गिरफ्तारियां हो सकती हैं। और साथ ही साथ इस बीच मुक्त किराए गए मानव तस्करी पीड़ितों को नारी निकेतन पुनर्वास केंद्र चदूरा में स्थानांतरित कर दिया गया है और उन्हें पूर्व, उनके पुनर्वास की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। यानी ये बड़ी खबर जो आ रही है ये अब बडगाम से आ रही है और पुलिस के हाथ एक बड़ी कामयाबी लगी है। और साथ ही साथ इन्हें रिहेबिलिटेशन सेंटर में फिलहाल भेज दिया गया है और इनके जो आगे की जो प्रक्रिया है यानी स्टेटमेंट्स है वो उनकी प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। फिलहाल ये कहेंगे कि घाटी में इस तरह की बात सामने आना, यानी ना जाने कब से ऐसे गिरोह जो कि छोटी-छोटी मासूम बच्चियों की खरीद फरोख्त कर रहा था, उनका शोषण कर रहा था, पुलिस को एक बड़ी कामयाबी मिली है और बडगाम पुलिस को वाकई कहीं ना कहीं वो सराहनीय कदम उठाया है। ना जाने और कितने ऐसे गिरोह घाटी में सक्रिय होंगे जो छोटी-छोटी बच्चियों को की खरीद फरोख्त करते हैं, उन्हें बहला फुसला कर या किसी भी तरह उन्हें अपने शिकंजे में लेकर उन्हें शोषण, उनका शोषण करते हैं। और उसमें से बताएंगे आपको फिलहाल उनमें से नाबालिग बच्चियों के भी नाम आए हैं। इसी तरह से अगर बात करें तो कई बार जम्मू के कासिम नगर से भी इस तरह की खबरें आती हैं कि छोटी-छोटी सॉरी छोटी-छोटी बच्चियों को देह व्यापार के धंधे में धकेला जाता है और जब कोई बच्ची या कोई महिला उसको नकारती है, उसका विरोध करती है, तो उसे जान से मारने की धमकियां भी दी जाती हैं। तो ऐसे लोगों पर शिकंजा कसना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि शर्म आनी चाहिए ऐसे लोगों को जो किस तरह से नाबालिग बच्चियों को किस तरह से उन्हें गलत रास्ते पे लगाने का प्रयास करते हैं, उनकी जिंदगी के साथ, उनके भविष्य के साथ, उनकी असमत के साथ खिलवाड़ करते हैं। और वहीं दूसरी तरफ माता-पिता को भी सतर्कता बरतनी बहुत ही जरूरी है कि आखिर उनकी बच्चियां किनसे बात कर रही हैं, किन की किन की तरफ, यानी क्या क्या उनकी एक्टिविटीज हैं, ये सबसे बड़ा एक सवाल रहता है। क्योंकि बेटियां किसी की भी हों, बेटियां अगर कहें बेटियां सांझी होती हैं, तो इस तरह की चीजें करने वाले या इस तरह की गिरोह को सख्त से सख्त उन पर कार्रवाई होनी चाहिए फास्ट ट्रैक कोर्ट के मुताबिक, जो कि दूसरों की बच्चियों, बहू बेटियों की या बेटियों की असमत के साथ खिलवाड़ करते हैं महज पैसों के लिए। ना जाने और कितने नाम आएंगे, मे भी कोई बड़े नाम भी इसमें आ सकते हैं, कई ऐसे नाम भी आ सकते हैं जो कहीं ना कहीं इस तस्करी में मुलव्वस हों। फिलहाल ये कहेंगे कि एक बड़ी कामयाबी मिली है जो कि बडगाम पुलिस को, जिसके चलते के तीन लोगों को फिलहाल giraftar किया गया। आने वाले समय में और भी बड़े नाम हो सकते हैं, जो कि आने वाले समय में और भी नाम इसमें हो सकते हैं। फिलहाल ये कहेंगे बडगाम एरिया की एक बड़ी खबर जो आप तक हम ला रहे हैं, तीन लोगों को हिरासत में लिया गया और 14 लोगों को, जो विक्टिम महिलाएं थी, जिनमें माइनर बच्चियां भी थी, उन्हें भी फिलहाल छुड़ाया गया और उन्हें नारी निकेतन में फिलहाल रखा गया है। एक बड़ी खबर है और देखना यह है कि अब किस तरह से जांच होगी और उस जांच में क्या निकल कर सामने आता है कि और कौन-कौन, किस-किस के नाम आते हैं। बिल्कुल, राजन जी, आपने माजरत चाहते हैं। और जिस तरह से आप देख रहे हैं कि आए दिन इस तरह की वारदातें हमारे सामने भी आ रही है। अभी हाल ही में अगर बात करें राजौरी की, माजरत चाहते हैं, पुंछ के मेंढर इलाके में एक 13 साल की बच्ची ने एक बच्ची को जन्म दिया और जो आरोपी था, जिसके, जिसका वो बच्चा था, यानी उसी, उसकी उम्र जो 16 वर्ष थी, यानी दोनों माइनर थे। फिलहाल उसे कस्टडी में लिया गया है। पर सवाल बड़ा यह है कि अगर वो बच्ची 9 माह से पेट से थी तो माता पिता को क्यों नहीं पता चला? ये कई सवाल सारे ऐसे थे, सुनने में आ रहा था, जो सूत्रों के आधार पर हम तक खबर पहुंची थी कि दूर पार से बच्ची का वो रिश्तेदार था और साथ ही साथ <clears throat> ये कहेंगे कि उनकी आपस में भी बातचीत होती होगी या माता पिता को नहीं पता होगा या माता पिता के चोरी छुपे वो मिलते होंगे। पर फिलहाल ये कहेंगे, ये भी एक शर्मसार कर देने वाली हरकत थी कि 13 साल की बच्ची ने पहली बार शायद मेंढर की धरती पर एक 13 साल की बच्ची ने एक छोटी बच्ची को जन्म दिया। यानी हम समाज को किस ओर लेकर जा रहे हैं, समाज किस ओर जा रहा है कि इस तरह की चीजें जो सामने आ रही हैं। और ऐसे यानी कि फिलहाल ये कहेंगे कि ये भी बताया जा रहा था कि बच्ची के दूर पार से कोई रिश्तेदारी थी और वो आरोपी जिसकी उम्र 16 साल थी, फिलहाल वो बच्ची ने जन्म दिया। और मेडिकल ऑफिसर ने भी बयान दिया कि बच्ची हमारे पास आई थी, जब उसे लेकर आए थे उसे पेट में दर्द हुआ था और पेट में दर्द होते जब हमें पता चला कि वो प्रेग्नेंट है, उसके बाद उस बच्ची का, उसने वहां पर बच्चे को जन्म दिया, एक बच्ची को। फिलहाल माँ और बच्ची दोनों स्वस्थ हैं। और फिलहाल ये कहेंगे कि इस तरह की चीजें होनी तो नहीं जानी चाहिए, क्योंकि माता पिता का भी कर्तव्य बनता है कि अगर बच्ची वाकई माता पिता के पास थी तो क्या 9 महीने में उन्हें कोई भी बच्ची की तरफ से ऐसी कोई एक्टिविटी, बच्ची के यानी कि सेहत में या बच्ची के उठने बैठने में कोई ऐसी चीज़ उन्हें समझ नहीं आई, कुछ ऐसा इशारा नहीं हुआ कि जिसके साथ उन्हें लगे कि बॉडी में कोई चेंजेस आ रही है बच्ची की? एक बड़ी सोच विचार की बात और बड़ी विडंबना की बात है कि हम समाज को किस ओर लेकर जा रहे हैं, यानी हमारा समाज पिछड़ी हुई बातें फिर से दोहराई जा रही हैं। कभी बच्चियों के साथ गलत होता, कभी बच्चियों का शोषण किया जाता है, कभी नाबालिग बच्चियों के साथ दुष्कर्म किया जाता है। कहीं ना कहीं ये चीज़ें हमें समाज में तभी खत्म होगी अगर हम मिलकर आवाज़ उठाएंगे, क्योंकि इस तरह की चीज़ें हमें अफसोस होता है ऐसी चीज़ों पर और ऐसी मानसिकता को, मानसिकता पर जो सिर्फ महज लड़कियों को, महिलाओं को सिर्फ एक इस्तेमाल की चीज़ समझते हैं, यूज एंड थ्रो की चीज समझते हैं। यानी हमारे देश की सभ्यता नारी का अपमान, यानी कि सम्मान करना। नारी का अपमान किसी भी, कोई भी धर्म इजाजत नहीं देता। हर धर्म में नारी के मान सम्मान की बात कही गई है कि नारी का मान सम्मान करना चाहिए। फिर हम क्यों वो चीजें भूल जाते हैं? अगर और कोई बात हो तो धर्मों के नाम पर झगड़े शुरू हो जाते हैं, फसाद शुरू हो जाते हैं, एक दूसरे को मरने मराने पर आ जाते हैं। पर अगर वहीं पर जिस धर्म ने सिखाया कि नारी की इज्जत करनी चाहिए, नारी का मान सम्मान करना चाहिए, जब उसी नारी की गरिमा को हम खुद तार तार करते हैं तो उस समय हमें क्या हमारा धर्म हमें इस चीज की इजाजत देता है? क्या वो अल्लाह, वो भगवान, वो रब, वो वाहे गुरु हमें माफ कर पाएगा? तो ये बड़ी चीजें सोचने की वाली बातें होती है कि इन पर ध्यान देने वाली बातें होती है। समाज में इस तरह की चीजें ना हो, हमें एक दूसरे को अवगत कराना, अपने बच्चों को अपने परिवार में बैठकर इस चीज की डिस्कशन करनी चाहिए और खास करके अपनी बच्चियों को एजुकेट करना चाहिए। और जिस तरह से बडगाम की जो बात सामने आई है, आज भी हम अगर ये कहेंगे कि किस सदी में है और उस सदी में अगर इस तरह की चीजें हों, यानी महिलाओं को, बच्चियों को आप इस तरह के व्यापार में यानी उनका शोषण कर रहे हैं, उनकी आज भी खरीद फरोख्त हो रही है, तो वाकई हम कहेंगे हम समाज को अच्छी दिशा में लेकर नहीं जा रहे हैं। यानी आने वाले समय में क्या होगा अनुमान आप लगा सकते हैं। यानी छोटी छोटी माइनर बच्ची हैं जिनको यार शायद ये भी नहीं पता कि उनके साथ हो क्या रहा है। और सबसे बड़ी बात आती है उनके माता पिता कहाँ सोए हुए हैं, यानी माता पिता को नहीं पता कि उनकी बच्चियों को अगर कोई इस तरह का उनके साथ शोषण हो रहा है या उनके साथ गलत हो रहा है, वो कहाँ जा रही हैं। ये कहीं ना कहीं समाज के लोगों का, माता पिता का एक बहुत बड़ा कर्तव्य रहता है कि ऐसे लोग समाज में हमारे आसपास भी हो सकते हैं जो नजरें गड़ाए हैं, कब हमारी बच्चियों के साथ गलत करें या हमारी बच्चियों को गलत रास्ते लगाएं या उनका शोषण हो। एक बड़ा सवाल रहता है कि आखिर कमियां कहाँ हैं। कमियां समाज में है, हम लोगों में है, या कहीं ना कहीं ये कहेंगे कि आगे प्रशासन में है। यानी हमें मिलकर इन चीज़ों को अवेयर करना है, मिलकर इन चीज़ों को ख़त्म करने का प्रयास करना है, क्योंकि ये तभी होगा जब हम मिलकर साथ चलेंगे। क्योंकि इस तरह के लोगों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए, इस तरह के लोगों पर कड़ा से कड़ा शिकंजा कसना चाहिए, ताकि इबरतनाक इबरतनाक होनी चाहिए, सजा होनी चाहिए, ताकि आने वाले समय में वो लोग ये सोचें कि करने से पहले हजार बार सोचें। एक बड़ी बात है, फिलहाल बड़ी खबर बडगाम से, तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया जो महिलाओं और बच्चियों को खरीद फरोख्त करके उनका शोषण करते थे। और साथ ही साथ ये कहेंगे कि वो उन तीन लोगों को giraftar किया और 14 जो महिला जिनमें नाबालिग बच्चियां उन्हें भी फिलहाल जो कि नारी निकेतन भेज दिया गया। आप देखेंगे जानकारी में निकलकर क्या में भी कोई बड़े नाम भी इसमें हो सकते हैं। अपने कमेंट, अपने सुझाव जरूर दीजिए। इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।